गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम एक नए अध्याय के साथ आपके साथ हैं, प्रस्तुत हैं। नौवीं कक्षा की कृतिका का ये चैप्टर है और इस चैप्टर का नाम है रीढ़ की हड्डी। प्रिय विद्यार्थियों, जब किसी भी अध्याय को हमारे सिलेबस में दिया जाता है तो उसका कोई ना कोई मकसद होता है, कोई ना कोई उद्देश्य होता है। वह अध्याय हमें किसी न किसी समस्या से जागरूक कराता है, हमें कोई न कोई नई सीख देने वाला होता है, हमारे जीवन की दिशा बदलने वाला होता है, हमें आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करने वाला होता है, हमें नैतिक मूल्यों, मानवीय मूल्यों और देश प्रेम की भावना के प्रति जागरूक करने वाला होता है। आज का हमारा जो अध्याय है रीढ़ की हड्डी, यह भी एक उद्देश्यपूर्ण रचना है। सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि रीढ़ की हड्डी एक एकांकी है। एकांकी क्या होती है? एकांकी का अर्थ होता है एक अंक। यह नाटक का छोटा रूप है। एक नाटक में एक से अधिक अंक होते हैं, जबकि एकांकी में एक ही अंक होता है। नाटक दो घंटे का, तीन घंटे का, पांच घंटे का, पचास घंटे का, सौ घंटे का भी हो सकता है, लेकिन एकांकी तीस मिनट, चालीस मिनट, ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा एक घंटे, इससे बड़ी एकांकी नहीं होती है। ये दोनों स्टेज पर आ, अपनी एक्टिविटी दर्शाने के लिए होते हैं। तो हम चर्चा करते हैं रीढ़ की हड्डी, जो कि एक एकांकी है, एक उद्देश्यपूर्ण रचना है। प्रिय विद्यार्थियों, आज हमारे सामने, संसार के सामने, समाज के सामने बहुत सी समस्याएं हैं। इनमें कहीं आतंकवाद की समस्या है तो कहीं भ्रष्टाचार की समस्या है, कहीं जनसंख्या वृद्धि की समस्या हमारे देश को आगे बढ़ने से रोक रही है, तो कहीं धार्मिक अंधविश्वास हमारे देश की उन्नति और प्रगति का पहिया जाम कर रहे हैं। इसी प्रकार गंदी राजनीति भी हमारे देश के बढ़ते कदमों को रोकने पर तुली हुई है, तो अनपढ़ता भी एक श्राप का काम कर रही है। गिरते नैतिक मूल्यों के कारण मानवता भी शर्मसार हो रही है।
प्रिय विद्यार्थियों, इसी प्रकार छुआछूत, वर्ग भेद की समस्या, दहेज प्रथा की समस्या, चरित्रहीनता की समस्या, लड़का लड़की में असमानता की समस्या, बाल विवाह की समस्या। कहने का तात्पर्य है, आज हमारे चारों तरफ समस्याओं का अंबार लगा हुआ है। इन समस्याओं को दूर करना ही हमारा मकसद है, हमारा उद्देश्य है। प्रस्तुत एकांकी रीढ़ की हड्डी में भी कुछ समस्याओं को उठाया गया है और विद्यार्थियों से आह्वान किया गया है कि हमारे समाज में फैली इन बुराइयों को, इन समस्याओं को जड़ से उखाड़ फेंकना होगा, तभी हम, हमारा परिवार, समाज और देश सुरक्षित हो सकेंगे। प्रिय विद्यार्थियों, रीढ़ की हड्डी पाठ का जो उद्देश्य है, इसमें मुख्य रूप से दहेज प्रथा, लड़का लड़की की असमानता को दिखाया गया है कि किस प्रकार लड़का लड़की में भेदभाव किया जाता है। दहेज प्रथा के लिए एक लड़की का पिताजी किस हद तक लड़के के पिताजी की चापलूसी करता है। उद्देश्य के बाद हम इस अध्याय के सार पर चर्चा करना चाहेंगे। इस पाठ में कुछ पात्र हैं। जैसे मैंने पहले बताया, यह एक एकांकी है। स्टेज पर इसको आयोजित किया जाता है तो स्टेज पर पात्र भी होते हैं जो अपनी अपनी भूमिका, अपना अपना रोल अदा करते हैं। इसमें रतन नौकर है, उमा इसकी मुख्य पात्र है, लड़की है। रामस्वरूप लड़की के, उमा के पिताजी हैं। प्रेमा उमा नामक लड़की की मां है। ये चार पात्र हैं। इनके अलावा दो पात्र और हैं। शंकर जो लड़का है, उमा को देखने के लिए अपने पिताजी के साथ आता है और इनके पिताजी का नाम गोपाल प्रसाद है। ये कुल मिलाकर छह पात्र हैं। एक बार फिर से हम इनका परिचय कराते हैं। रतन नौकर, राम स्वरूप का नौकर है ये। उमा लड़की जो कहानी की मुख्य पात्र है। राम स्वरूप उमा के पिताजी हैं। प्रेमा उमा की माताजी हैं। शंकर उमा को देखने आया हुआ लड़का है। गोपाल प्रसाद शंकर के पिताजी हैं।
तो हम कहानी की शुरुआत करते हैं। शंकर अपने पिता गोपाल प्रसाद के साथ रामस्वरूप के घर आता है। रामस्वरूप अपनी पत्नी प्रेमा, रतन नौकर के साथ उनकी आओ भगत की पूरी तैयारी करते हैं। जब शंकर और गोपाल प्रसाद आते हैं तो रामस्वरूप उन्हें अपने घर पर बुलाते हैं, आमंत्रित करते हैं, बैठाते हैं, चाय नाश्ता खिलाते हैं। गोपाल प्रसाद अपने बेटे शंकर के बारे में बताते हैं कि इन्होंने बीएससी की है और अभी लखनऊ में पढ़ रहे हैं। इसके साथ साथ गोपाल प्रसाद एक और लगभग शर्त रखता है और कहता है कि आपकी बेटी ज़्यादा पढ़ी लिखी तो नहीं है। रामस्वरूप भी उनकी हाँ में हाँ मिलाते हुए कहते हैं, नहीं नहीं, हमारी लड़की बहुत कम पढ़ी लिखी है। गोपाल प्रसाद कहते हैं, हाँ जी, हमें कोई नौकरी तो करवानी नहीं है, हमें तो घर का कार्य कराना है। आपकी लड़की को कढ़ाई सिलाई आनी चाहिए, झाड़ू पोछा लगाना आना चाहिए, खाना बनाना आना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा मैट्रिक पास होना चाहिए। अगर आपकी लड़की मैट्रिक से दसवीं कक्षा से अधिक पढ़ी लिखी है, अधिक पढ़ी हुई है, तो हम ये रिश्ता नहीं करेंगे। गोपाल प्रसाद की अपनी मजबूरी है, अपनी समस्या है। उनका बेटा शंकर चरित्रहीन है, शारीरिक रूप से कमज़ोर है, इसलिए वे इस प्रकार की अपनी कंडीशन लगा रहे हैं। रामस्वरूप भी एक पिता होने के नाते झूठ बोलते हैं और अपनी लड़की के अच्छे और सुनहरे भविष्य के लिए गोपाल प्रसाद से कहते हैं कि हमारी लड़की दसवीं पास है, उसे कढ़ाई सिलाई आती है, उसे बाजा बजाना आता है, उसे सितार बनाना आता है, उसे पेंटिंग आती है, उसे सिलाई का सारा कार्य आता है। इस पर गोपाल प्रसाद बहुत खुश होते हैं और गोपाल प्रसाद कहते हैं कि लड़के का पढ़ा लिखा होना ज़रूरी है, लड़की का पढ़ा लिखा होना ज़रूरी नहीं है। और अपने इस बेतुके और अर्थहीन तथ्य के लिए वह निकम्मा और बेहुदा आदमी उदाहरण भी देता है और उदाहरण देते हुए कहता है, मोर के पंख होते हैं, मोरने के नहीं। शेर के बाल होते हैं, शेरनी के नहीं। बात यहीं तक रहती तो भी कुछ ठीक था, लेकिन इससे भी आगे बढ़कर राम स्वरूप जो लड़की के पिताजी हैं, इनकी हाँ में हाँ मिलाने में किसी प्रकार की कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं और वे कहते हैं मर्द के दाढ़ी होती है, औरत के नहीं। और इस प्रकार ऐसी बातें कहकर राम स्वरूप और गोपाल प्रसाद दोनों मूर्खता, अभद्रता के साथ ठहाका लगाकर हंस पड़ते हैं।
कुछ ही देर में उमा, जो इस एकांकी की मुख्य पात्र है, पान की तश्तरी लिए आती है और सभी को पान देती है। गोपाल प्रसाद और शंकर उस लड़की के मुख पर चश्मा देख लेते हैं और कहते हैं, आपकी लड़की के ऐनक लगा हुआ है, आपने हमारे साथ धोखा किया है, आपने हमें बताया नहीं। आपकी लड़की ज़रूर पढ़ती है, ये अधिक पढ़ी लिखी है। राम स्वरूप फिर झूठ बोलते हुए कहता है, नहीं, इसकी आँखें दुखनी आ गई थी और इसलिए ऐनक लगा रखा है, हमारी लड़की केवल दसवीं पास है, इससे ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं है। गोपाल प्रसाद जो शंकर के पिताजी हैं, जो लड़के के पिताजी हैं, उमा से कुछ प्रश्न पूछते हैं। तुम कितनी पढ़ी लिखी हो? तुम्हारी आँखों पर ऐनक कैसे चढ़ी हुई है? तुम्हारे शौक क्या क्या हैं? क्या ये पेंटिंग्स जो इस कमरे में लगी हुई हैं, आपने खुद ने बनाई हैं? उमा कोई जवाब नहीं देती है। रामस्वरूप कहते हैं, बेटी, इन्हें जवाब दें। उमा कहती है, पिताजी, जब मेज कुर्सियों के खरीदार आते हैं तो मेज कुर्सियाँ कुछ नहीं बोलती। अगर खरीदार को मेज कुर्सियाँ पसंद आती हैं तो वे उनकी कीमत लगाते हैं और खरीद कर अपने साथ ले जाते हैं। मेरी एक लड़की की भी आजकल ऐसी ही हालत है, ऐसी ही दशा है। यह सुनते ही गोपाल प्रसाद आग बबूला हो जाते हैं और राम स्वरूप से कहते हैं कि आपने हमारे साथ धोखा किया है, हमारे साथ छल किया है, आपकी बेटी हमारा अपमान कर रही है। इतनी देर में उमा अपनी नज़रें ऊपर उठाती है और अचानक शंकर को देखकर हैरान हो जाती है और कहती है, क्या यही आपके लड़के हैं? गोपाल प्रसाद कहता है, हाँ, हमारे पास लाखों करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टी है, हमारे उद्योग लगे हुए हैं, हमारे पास बहुत ज़्यादा धन दौलत है। तब उमा कहती है कि आप अपने लाडले से पूछिए, आप अपने लाडले से पूछिए कि पिछले महीने ये गर्ल्स हॉस्टल के पास आवारागर्दी करते हुए क्यों पकड़े गए थे। आप अपने लड़के से पूछिए कि ये कि ये चपरासी के पैरों में गिरकर, हॉस्टल की चपरासी के पैरों में गिरकर क्यों गिड़गिड़ा रहे थे, क्यों माफ़ी मांग रहे थे। इतना सुनना होता है कि गोपाल प्रसाद बहुत क्रोधित हो जाते हैं। वे बहुत बुरा भला कहते हैं और अपने बेटे शंकर के साथ वहां से निकल जाते हैं। रामस्वरूप दास, रामस्वरूप अपनी बेटी के इस व्यवहार पर बहुत हैरान होते हैं, बहुत दुखी होते हैं, बहुत परेशान होते हैं और अपना माथा पकड़कर बैठ जाते हैं और यहीं ये एकांकी समाप्त हो जाती है। प्रिय विद्यार्थियों, आज ही हमें ये प्रण करना होगा, क्योंकि आज के बच्चे, आज के युवा, आज के छात्र ही हमारे देश के भविष्य के स्वर्णिम सितारे हैं। यही आगे बढ़ आगे बढ़कर, यही बड़े होकर हमारे देश को नित नई ऊंचाइयों तक ले जाएंगे, बुलंदियों तक पहुंचाएंगे। आज हमारे प्रत्येक छात्र और छात्रा को, आज हमारे प्रत्येक विद्यार्थी को ये प्रण करना होगा कि हम अपने विवाह में नए दहेज लेंगे और नए दहेज देंगे। हम अपने भाई बहन के साथ, हम अपने बेटा बेटी के साथ किसी प्रकार का भी सौतेला व्यवहार नहीं करेंगे, उनके साथ किसी प्रकार का भेदभाव नहीं करेंगे। प्रिय विद्यार्थियों, अगर इन दोनों बातों को हम सीख लेते हैं, समझ लेते हैं, तो इस पाठ को पढ़ना, इस पाठ को इस पुस्तक में शामिल करना उद्देश्य पूरा हो जाएगा। तो आप सभी से अनुरोध है कि इस पाठ को पढ़ेंगे, इस पाठ में आई हुई प्रत्येक इंपोर्टेंट पंक्ति को, शब्द को अंडरलाइन करेंगे। किसी भी प्रकार की कोई समस्या आती है तो आप ग्रुप पर डाल देंगे या व्यक्तिगत रूप से मुझसे संपर्क करेंगे।